हाय एवरीवन, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ street style veg momos की रेसिपी और साथ में हम बनाएँगे रेड हॉट स्पाइसी चटनी। ये मोमोज़ और ये चटनी दोनों बनाना बहुत आसान है और आप इसे बहुत इजीली घर पे बना पाओगे। तो चलिए इसे फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएँगे रेड हॉट स्पाइसी चटनी। तो उसके लिए मैंने एक पैन में थोड़ा पानी डाला है और उसके बाद इसमें सूखी सात से आठ जो लाल मिर्च है वो डाल लेंगे और फिर टमाटर को ऐसे सेंटर से कट कर लेंगे और आप इसमें ऐसे पाँच से छः टमाटर डाल लें और इसे हाई फ्लेम पर कुक करें। आपको इसे लगभग 12 से 15 मिनट के लिए कुक करना है, जब तक जो हमारा टमाटर है उसका जो छिलका है वो थोड़ा सा ऐसा पील होना स्टार्ट ना हो जाए, यानी कि जब आप इसे पील करें वो इजीली पील हो जाए। तो ये देखिए इसे कुक करते हुए 12 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब मैं गैस बंद कर लेती हूँ और ठंडा होने के बाद जो टमाटर है उसके जो छिलके हैं आप उसे ऐसे छील लें और उसके बाद इसे ब्लेंडर जार में ट्रांसफ़र कर लें। ये चटनी बनाना बहुत आसान है, आप चाहें तो इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं बनाकर लगभग एक से दो दिन के लिए। तो ये देखिए टमाटर को मैंने पील कर कर ब्लेंडर जार में डाल लिया है और उसके बाद हमारे पास जो हमारी लाल वाली मिर्च थी वो भी हम ब्लेंडर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे। उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़े से गार्लिक, यानी कि जो लहसुन है वो आप कम या ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक और नमक डालकर आप इसे अच्छे से ब्लेंड कर लें। तो ये देखिए हमारी जो परफेक्ट चटनी है वो बनकर तैयार हो गई है। अब आप इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कर लें। तो ये देखिए मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ हमारी जो चटनी है वो बहुत ही अच्छी बनी है, बिल्कुल मार्केट जैसी। तो चलिए अब मोमोज़ की स्टफिंग बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ की कैबेज, उसे ऐसे बारीक कट कर लिया है और साथ में डालेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई गाजर और साथ में डालेंगे दो बड़े साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज और उसके बाद यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और डालेंगे हम यहाँ पे नमक। स्वाद अनुसार मैंने डेढ़ चम्मच यहाँ पे नमक डाला है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और उसके बाद यहाँ पे डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। अब देसी घी इसमें ज़रूर डालें, इससे जो आपके मोमोज़ हैं वो बहुत ही अच्छे बनने वाले हैं। अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मोमो की स्टफिंग में आप अपने पसंद की कोई और भी वेजिटेबल चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं। अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसे मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक कढ़ाई में। गैस मैंने अभी ऑन नहीं करी है। आप सारी वेजिटेबल्स को कढ़ाई में डाल लें और इसे एक बार मिक्स कर लें। अब आप गैस ऑन कर लें। अब यहाँ पे मैंने लिया है एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर और उसमें डाला है दो बड़े चम्मच पानी। उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और वो मिक्सचर हम इसमें डाल लेंगे। अब आप इस बात का ध्यान रखें कि हमें यहाँ पे वेजिटेबल्स को कुक बिल्कुल नहीं करना है। आप इसे मिक्स करें और लगभग एक मिनट के लिए पका लें। ये हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि क्या होता है ना, जो वेजिटेबल्स हैं उसमें से थोड़ा सा पानी निकलता है और हम जो है मोमोज़ वो अच्छे से नहीं बना पाते हैं।
तो इससे क्या होगा ना, जो हमारी स्टफिंग है उसमें थोड़ी सी बाइंडिंग आ जाएगी। और अब आप गैस बंद कर लें और स्टफिंग को ठंडा होने के लिए एक तरफ रख लें। अब यहाँ पे एक बोल में मैंने लिया है ढाई कप मैदा और मैदे में हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसका एक डो तैयार कर लेंगे। आप इस बात का ध्यान रखें, आप जब भी मोमोज़ बना रहे हों उसका जो डो है आप थोड़ा हार्ड बनाएं, क्योंकि अगर आप सॉफ्ट डो बनाओगे तो उससे होगा क्या, जब आप मोमोज़ की जो शेप होती है आप वो बनाओगे वो ईज़िली नहीं बन पाएगी। तो इसीलिए आप पानी इसमें थोड़ा-थोड़ा करके डालें और इसका जो डो है वो बिल्कुल हार्ड आप बनाएं। तो ये देखिए डो हमारा रेडी हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने लिया है स्टीमर। स्टीमर को मैंने तेल से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। मैं यहाँ पे दो स्टीमर में मोमोज़ आपको बना के दिखाने वाली हूँ, इसलिए मैंने जो दो स्टीमर हैं वो लिए हैं, दोनों को अच्छे से ग्रीस कर लिया है। आप चाहें तो जो वुडन वाला मोमो वाला स्टीमर होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपको करना क्या है, डो का ऐसे थोड़ा सा पोर्शन ले लें और बाकी का जो बचा हुआ डो है आप उसे एक कपड़े से कवर कर लें। आप चाहें तो डो को क्या है ना एक साथ बेल सकते हैं या किसी कटर से आप उसे कट भी कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे ये प्रेफर करती हूँ कि मैं इसका छोटा सा ऐसे पोर्शन ले लूँ और उसे पतला बेल लूँ। और दूसरी चीज़ आपको यहाँ पे ये ध्यान रखनी है कि आपकी जो मोमो की जो कवरिंग है, यानी कि हम जो मैदा यहाँ पे बेल रहे हैं, आप उसे जितना पतला बेल सको आप उसे उतना पतला बेल लें। तो इसके बाद हम इसमें जो हमने स्टफिंग बना कर रखी थी वो हम इसमें डाल लेंगे। स्टफिंग आप बहुत ज़्यादा ना डालें, इतनी डालें कि आप जो मोमो को शेप है वो अच्छे से दे सकें। तो अब आपको करना क्या है, इसकी एक साइड को आप ऐसे पिंच कर लें, यानी कि क्लोज़ कर लें, और दूसरी तरफ आप इसे स्टिक कर लें। तो आप इसे पिंच करते जाएं और सामने वाली साइड पे स्टिक करते जाएं और जो स्टफिंग है आप उसे ऐसे अंदर की तरफ डालें ताकि वो बाहर ना निकले। आप ऐसे थंब का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं स्टफिंग को अंदर पुश करने के लिए। सामने वाली साइड पे ऐसे प्लेट बना लें और इसे दूसरी वाली साइड पे स्टिक कर लें। ये वाला मोमो की शेप बनाना बहुत आसान है, आप इसे एक दो बार बनाएंगे ना, बहुत ईजीली आप इसे बना पाओगे। तो यहाँ देखिए मैं आप इसे दूसरी बार भी आपको इसे बना करके दिखाती हूँ। इसे ऐसे पिंच करके आपको सामने वाली साइड पे स्टिक करना है और थंब से ये जो स्टफिंग है इसे अंदर की तरफ पुश करना है ताकि स्टफिंग बाहर ना आए। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारे मोमोज़ बनाकर तैयार कर लिया है। अब आपको इन्हें स्टीम करना है 12 से 15 मिनट के लिए। आप गैस की फ्लेम यहाँ पर हाई रखें, हम इसे हाई फ्लेम पर 12 से 15 मिनट के लिए स्टीम करेंगे। तो ये देखिए हमारे मोमोज़ अच्छे से स्टीम हो चुके हैं और यहाँ पे मैं इस पर स्प्रिंकल कर रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो हमारे स्टीमिंग हॉट मोमोज़ बनकर तैयार हैं। देखिए मैं आपको इसे तोड़कर दिखाती हूँ, ये बहुत ही डिलीशियस बने हैं और चटनी के साथ तो ये बहुत ही यम्मी लग रहे हैं। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye.